Hello students, welcome to Lecture Expert YouTube channel. और इस वीडियो में बात करेंगे मैथ के paper को लेकर, जो कंपार्टमेंट एडिशनल इम्प्रूवमेंट बच्चों का जो अभी अक्टूबर में एग्ज़ाम हुआ था, तो वो कैसा आया था paper. तो देखिए, सबसे पहले सेक्शन ए, जिसमें ये क्वेश्चन आए हुए थे। देखिए ट्वेल्थ चैप्टर से ये क्वेश्चन आया हुआ है, ट्वेल्व पॉइंट वन का ये क्वेश्चन नंबर टू है, जो वन मार्क्स में पूछा गया है। फिर ये आपका टेन चैप्टर से आया हुआ है क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू। फिर इसके बाद जो आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, ये आपका एट चैप्टर से आया हुआ है। और फिर क्वेश्चन नंबर फोर, जो भी मैंने अपनी एक पहले वीडियो अपलोड की है इंपॉर्टेंट क्वेश्चन वाली, उसमें बताए हैं आपको सभी क्वेश्चन ये मिलेंगे। और अब जो आपका एग्ज़ाम होगा आने वाला, उसमें भी वो क्वेश्चन मिलेंगे, तो उस वीडियो को ज़रूर देखिए, वो आपके लिए बहुत अच्छा एक वीडियो साबित हो सकती है, अच्छे मार्क्स दिला सकती है। देखिए इसके बाद जो ये फोर्थ क्वेश्चन है, ये आपका आया हुआ है टेन चैप्टर से, ये टेन पॉइंट वन से क्वेश्चन है। फिर आपका फिफ्थ क्वेश्चन जो है फिफ्थ, ये आपका सेवन पॉइंट वन से है। फिर आपका क्वेश्चन नंबर सिक्स आया हुआ है, ये सिक्स चैप्टर से है आपका। उसके बाद फिफ्थ चैप्टर से आपका क्वेश्चन आया हुआ है फाइव पॉइंट थ्री से, और ये फाइव पॉइंट वन से है क्वेश्चन नंबर एट। फिर सेकंड चैप्टर से है क्वेश्चन नंबर नाइन, फिर ये फर्स्ट चैप्टर से है क्वेश्चन नंबर टेन, और क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है आपका ये फिफ्टीन चैप्टर से है। जो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है ये थर्टीन चैप्टर से है आपका। क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है ये आपका एट चैप्टर से है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है ये फोर पॉइंट वन एक्सरसाइज से है। जो क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है ये आपका सिक्स चैप्टर से है, six point one, sorry six point four में है शायद ये, या फाइव में। और क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो है ये आपका सेवन चैप्टर से आया हुआ है। फिर उसके बाद ये लॉन्ग क्वेश्चन शुरू हो गए हैं, जिसमें ये वाला आपका क्वेश्चन जो है टेन चैप्टर से आया हुआ है। फिर आपका एट्टीन क्वेश्चन जो है ये एट चैप्टर से आया हुआ है। फिर आपका नाइनटीन क्वेश्चन जो है ये ट्वेल्व चैप्टर से आया हुआ है। फिर आपका क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो है ये आपका आया हुआ है चैप्टर नंबर थ्री से। फिर ट्वेंटी वन वाला जो क्वेश्चन है ये आपका आया हुआ है चैप्टर नंबर वन से, यानी वन पॉइंट थ्री से। उसके बाद फिफ्टीन चैप्टर से आपका एक ये क्वेश्चन आया हुआ है प्रोबेबिलिटी का। फिर ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन आपका आया हुआ है सेवन पॉइंट थ्री से। ये आपके सिलेबस में नहीं है तो इस, इसे आप नहीं, जो आपका ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन है ये आपका आया हुआ है, हाँ जी, ये सेवन पॉइंट थ्री से है, ये आप ना करें। फिर ट्वेंटी फोर आपका क्वेश्चन आया हुआ है चैप्टर नंबर सिक्स से।
फिर आपका ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन जो है, ये आपका है फिफ्थ चैप्टर से। फिर ट्वेंटी सिक्स वाला जो क्वेश्चन है, ये आपका आया हुआ है थर्ड चैप्टर से। ये एग्जाम्पल में है इस तरह का क्वेश्चन। फिर ट्वेंटी सेवन वाला जो है, ये आपका four four point two exercise से है। फिर ट्वेंटी एट क्वेश्चन जो है, ये आपका एट चैप्टर से है। ट्वेंटी नाइन जो क्वेश्चन है, ये आपका ट्वेल्व चैप्टर थर्टीन चैप्टर से है। और क्वेश्चन नंबर थर्टी जो है, ये भी आपका थर्टीन चैप्टर से आया हुआ है। और ये आपकी जो है एक्सरसाइज में मिलेगा आपको थर्टीन पॉइंट थ्री का ये सेवन क्वेश्चन है। फिर उसके बाद ये आपका फोर्टीन चैप्टर से आया हुआ है मीन निकालना। और फिर उसके बाद थर्टी फ़र्स्ट क्वेश्चन जो है आपका ये आया हुआ है आपका इलेवन पॉइंट टू या थ्री से है ये क्वेश्चन। और फिर लास्ट में जो आपका एक क्वेश्चन है ये आपका नाइन चैप्टर से आया हुआ है। तो ये सारे क्वेश्चन जो हैं आपके paper में आए हुए हैं। तो ये आपका मैथ का paper आया था। तो इसके अकॉर्डिंग ही आप तैयारी करें। बस जो आपके सिलेबस में नहीं है वो ना करें, मतलब इन इन चैप्टर की अच्छे से तैयारी कर लें। वैसे मैंने वीडियो अपलोड किया हुआ है कि जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आप उसे देखिए, आपके अच्छे मार्क्स आएंगे, बहुत ही अच्छे मार्क्स आएंगे, फुल भी आ सकते हैं अगर आप पूरी तरह से तैयारी करें जैसे उसमें मैंने बताया हुआ है। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। तो इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching this video.